Hello friends, Divy kitchen and blog में आप सबका स्वागत है। राधे राधे। तो ये देखिए, आज मैं क्या बनाई हूँ, मैं फ्ला ऊन का फ्लावर बनाई हूँ, जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो आइए चलते हैं, बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने ये आ, मार्केट से लिया है, flower लूम बोलते हैं इसको। ये प्लास्टिक का बना रहता है। मैं दो कलर का ऊन ली हूँ। इस तरीके से ऊन को मैं ऊपर वाले उसमें काट लगा दूँगी और फिर बनाना स्टार्ट करूँगी। बहुत ही जल्दी बन जाता है ये फ्लावर। आपको कुछ भी बनाना हो तो आप इस तरीके से फ्लावर बनाकर जोड़कर बनाइए, चाहे वो स्वेटर हो या मेजपोश हो, थालपोश हो, कुछ भी आप बनाइए, बहुत सुंदर लगता है। ये तो अपना आप दिमाग लगाइए कि मुझे क्या बनाना है, सोच के रखिए। मैं तो थालपोश बनाने के लिए रेडी कर रही हूँ फ्लावर। जब ढेर सारे फ्लावर रेडी हो जाएँगे तो मैं थालपोश बनाऊँगी उसको क्रोशिए की मदद से जोड़ के। तो ये देखिए, इस तरीके से वीडियो में आप देख सकते हैं, इस तरीके से हमको ऊन को फंसाते हुए इसमें पूरे चारों तरफ़ लगाना है। तो ये देखिए पूरा हो गया है। अब जो पूरा कंप्लीट हो गया, सात से आठ बार आप जैसा आपका ऊन मोटा या पतला हो, आप उस उतना, मेरा ऊन थोड़ा सा पतला है, ये थोड़ा सा क्रोशिए का, का बनाने वाला हमारा ऊन है ये। ये भी मार्केट में मिल जाता है। आप पतला वाला ऊन बोलेंगी जो मेज़ पोस या थाल पोस बनाने के लिए काम आता है तो आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो ये देखिए इस तरीके से सुई में मैं डालकर धागे को और पीछे की तरफ़ गांठ बाँध दूँगी जिससे हमारा धागा खुले ना। इस तरीके से अब वाइट कलर लगाना है तब हमारा फ्लावर का पूरा सेफ आएगा। तो रेड कलर पूरा हो गया है। अब मैं बीच वाले उसमें मैं अब एक वाइट कलर के ऊन से नॉट बांधूँगी और फिर जैसे मैंने रेड वाला बनाया है उसी तरीके से वाइट वाला बनाना है। बहुत ही दस मिनट लगता है, आप कई ढेर सारे बनाकर रेडी कर लेंगी। थोड़ा सा दिक्कत स्टार्टिंग में एक दो बनाएँगी तो दिक्कत आता है, फिर जब बनाने लगेंगी तो बहुत ही जल्दी से ईज़िली बन जाता है। तो ये देखिए इस तरीके से जैसे मैंने रेड वाला बनाया था उसी तरीके से वाइट वाले ऊन को भी उसमें फंसा के बना दी हूँ। तो आप इस तरीके से ट्राई करिएगा और बनाकर, चाहे स्वेटर हो, चाहे मेजपोश, चाहे थालपोश, आप बनाकर ज़रूर रेडी करिएगा, बहुत सुंदर लगेगा। तो इस तरीके से मैं कई फ्लावर बनाकर रख भी ली हूँ और जब मेरा कंप्लीट हो जाएगा तो मैं एक पूजा की थाली ढकने के लिए थाल पोस बनाकर रेडी करूँगी। मैं जब भी फ्री रहती हूँ तो मुझे इस तरीके का काम करना मुझे बहुत पसंद लगता है, जैसे चाहे कढ़ाई हो, स्वेटर बनाना हो या इस तरीके का काम, मैं फ्री रहती हूँ तो मैं ये सब करती रहती हूँ। और ये जो मेरा ये है, मेरे शादी के पहले का मैंने ये ऊन भी रखा है और ये मैंने flower लूम जो प्लास्टिक का है ये भी रख लेके रखा था। मैं शादी के पहले इससे कई चीज़ें बनाई थी, तो अचानक मुझे याद आया कि मेरे पास तो रखा हुआ है, मैं एक बार फिर से ट्राई करती हूँ, कहीं भूल तो नहीं गई हूँ। लेकिन मैंने ट्राई किया तो मेरा बहुत ही परफेक्ट फ्लावर बनकर रेडी हुआ।
और मैं इसका थालपोस बनाऊँगी। जब बन जाएगा तो आपके साथ वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी। तो आपको ये हमारा वीडियो फ्लावर का कैसा लगा कमेंट के द्वारा ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो ये देखिए जब हमारा फूल बन गया तो इसको मैं इस तरीके से उसमें से निकाल लूँगी flower लूम से और फिर पीछे दोनों धागे को मिलाकर अच्छे से नॉट बाँध दूँगी। तो ये देखिए मेरा फ्लावर कंप्लीट है। अब इसको पीछे की तरफ़ से मैं अच्छे से गांठ लगा दूँगी और फिर हमारा फ्लावर परफेक्ट रेडी है। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करिए और शेयर करिए, लाइक करिए। अगर पसंद आए तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं नए वीडियो नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।